आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की फोटो कीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ वो सिग्निफिकेंट रोल प्ले करते हैं मामल्स में ओस्मोलारिटी को मैंटीन करने के लिए स्टार्ट करेंगे यहाँ पर Option फोर से जो दिया गया है हैंले लूप और वासा रेक्टा तो यह जो हमारा Option है वो यहाँ पर बिल्कुल सही है विकाज जो हमारे Descending Loop of Henle होती है यह Receive करती है Isotonic Fluid को from the Proximal Convoluted Tibule जिसे हम Most of the Time PCT भी कहते हैं और यह जो Fluid है यह Isotonic होता है विकाज यहाँ पर जो हमारे आइन हैं यह Reabsorpt होते हैं बाइद ग्रेडियन टाइम सिस्टम और जो Water है वो भी यहाँ पर Reabsorpt होता है जिससे हमारे जो Loop of Henle है यह Maintain कर पाती है Osmolarity को अब अगर हम Vasa Recta की बात करते हैं तो Vasa Recta जो है वो हमारा Capillary Network होता है जो Supply करता है Blood को to the Mediola और यह जो है Highly Permeable होता है Water और Solute के लिए Means यहाँ पर भी जो Osmolarity है वो Maintain रहती है तो के देखेंगे Second Option Second Option हमें यहाँ पर दिया गया है Vasa Recta and Renal Pelfis तो यह जो हमारा Option है वो यहाँ पर गलत होता है Third Option देखेंगे जो दिया गया है Vasa Recta and Clomerulus तो यह जो हमारा Option है वो भी यहाँ पर गलत है Last दिया गया है Rental Pelfis and Collecting Duct Again the Option is wrong So correct answer remain option First here and other are the wrong option given for this question Right Classics to 12 से लेके Need IIT जेही Means और Advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भर होसा आज ही डाउनलोड करे डाउटने टाप यह WhatsApp कीचे अपने डाउट्स 8444 चार्सूपर